तो बच्चों आज हम बात करेंगे assessment worksheet 12 SST class 9th, जो कि आपको 11 जनवरी को प्रोवाइड किया गया। ये आपका 20 मार्क्स का टेस्ट है, ठीक है। इससे पहले अगर आपने साइंस का नहीं किया तो वो भी अपलोड है, चैनल पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी, देख सकते हो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग में हमको ये पैराग्राफ पढ़ना है और चार क्वेश्चन स्टार्टिंग के हैं, उन, उनका आंसर हमें इसी पैराग्राफ के अकॉर्डिंग देना है, 1 से 4 का, ठीक है। तो पैराग्राफ को आप अच्छे से पढ़ लेना, हम डायरेक्ट देखेंगे क्वेश्चन और क्वेश्चन के साथ में इनके आंसर, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन कह रहा है भारत में शीत ऋतु का काल है। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट होगा, मध्य नवंबर से फरवरी का, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी राइट है। सेकंड क्वेश्चन, भारत में शीत ऋतु में उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें प्रवाहित होती हैं, तो स्थल से समुद्र की ओर, ठीक है, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस पवन के कारण शीत ऋतु में तमिलनाडु के तट पर वर्षा होती है, ठीक है, तो उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवन है, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन फोर, निम्नलिखित में से कौन सी भारत में शीत ऋतु की विशेषताएं हैं? तो यहाँ पर ए बी सी तीनों ऑप्शन राइट है, इसीलिए हमारा ऑप्शन कौन सा राइट होगा, डी, उपरोक्त सभी, ठीक है। फिर, फिर से देख लो एक बार, फर्स्ट में आपका सी, सेकंड में बी, थर्ड में डी, फोर में डी, क्लियर है, 1 2 4। अब आगे के क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, अब इनके हमें आंसर देने हैं, तो ध्यान से देखना है, आपकी सपोर्ट मटेरियल आपको मिली होगी, उसी में से सारे क्वेश्चन हैं, आप वहां से भी इसको देख सकते हो। मैं पेज नंबर आपको बता दूंगा, ठीक है। तो फर्स्ट है पांचवा क्वेश्चन, कोल खोज क्या था, ठीक है, तो इसका आंसर देखो, कोल खोज क्या था, तो ये आंसर 5 है। रूस में सामूहिक खेतों को कोल खोज कहा जाता था। पेज नंबर 16 देख लेना सपोर्ट मटेरियल में, वहाँ पर आपको इसका answer fill in the blanks type में मिलेगा, ठीक है, वहाँ पर आप देख लेना, ठीक है। अगला क्वेश्चन 6 देखो, क्वेश्चन नंबर 6 है, रूसी क्रांति के दो वैश्विक प्रभावों को लिखिए। तो आंसर 6 देख लो, हेडिंग आप लिख लो, हेडिंग रूसी क्रांति के दो वैश्विक प्रभाव, पेज नंबर 20 देखना है सपोर्ट मटेरियल में, वहाँ पर इसका आंसर मिलेगा। और ये हेडिंग लिखने के बाद में नीचे से ये पॉइंट लिख लो, दो ही लिखने हैं फिलहाल, आप यहाँ से 2-3 लिख सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पर 4 लिखे हुए हैं, तो ये आपका ये नहीं लिखना है, ध्यान में रखना है, इससे मतलब नहीं, ये आपका पॉइंट नंबर 1 हो जाएगा, ये 2 है, ये 3 है, ये 4 है। यहाँ पर 2 लिखने के लिए बोला गया था, आप इनमें से कोई 2 लिख सकते हो। ये पेज नंबर 20 देखोगे तो वहाँ पर इसका आंसर मिल जाएगा, क्लियर है। आंसर नंबर 6 हो गया, ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, question number seven, question number seven है, कह रहा है बच्चों फेरेल का नियम समझाइए, फेरेल का नियम समझाइए। तो आंसर नंबर सेवन देख लो एक बार आप, आंसर नंबर सेवन। तो बच्चों ये आंसर नंबर सेवन हो जाएगा, ठीक है, फेरेल का नियम आपको यहाँ से यहाँ तक लिख लेना, ये आंसर नंबर सेवन हो जाएगा। क्लियर है, आंसर नंबर सेवन। अगला देखो क्वेश्चन नंबर एट, ठीक है, question number eight, question number eight है, कह रहा है कि लेनिन के अप्रैल थीसिस का वर्णन कीजिए, तीन नंबर का है। तो ये लिखना है three into two six one question three marks का है, ठीक है ना। तो आंसर नंबर एट देख लो, आंसर नंबर एट, तो ये आंसर नंबर एट हो गया, ठीक है। ये आपको लिखना है अप्रैल थीसिस, और ये आपको पेज नंबर सपोर्ट मटेरियल में देखोगे पेज नंबर फिफ्टीन, पेज नंबर कौन सा आपका फिफ्टीन देखना, ठीक है ना, सपोर्ट मटेरियल में वहाँ पर ये आंसर मिलेगा। तो अप्रैल थीसिस लिखकर आपको यहाँ तक लिख लेना है। नंबर तीन बैंकों का राष्ट्रीयकरण, ठीक है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा आंसर नंबर एट। क्लियर है, ठीक है। पेज नंबर फिफ्टीन देख सकते हो, वहाँ पर इसका आंसर आपको मिल जाएगा। अप्रैल थीसिस क्या है, तो यहाँ से यहाँ तक आप लिख लो, थ्री पॉइंट तक लिख लेना, ठीक है, आंसर नंबर एट हो जाएगा। अगला देखो question number nine, question number nine है, कह रहा है कि प्रथम, प्रथम विश्व युद्ध में शामिल मुख्य देश कौन कौन से थे। तो आंसर नंबर नाइन देख लो एक बार, आंसर नंबर नाइन, ये आंसर नंबर नाइन हो जाएगा आपका। प्रथम विश्व युद्ध उन्नीस सौ चौदह उन्नीस सौ अठारह के दो गुटों के बीच में लड़ा गया था। तो आपको ऐसे बॉक्स बनाकर ये पूरा लिखना, लिख लेना है, ये दो गुट हो जाएंगे आपके, ठीक है। तो और लास्ट में आप ये भी लिख लेना कि लास्ट में जीता कौन था, ठीक है ना। तो ये लास्ट में प्रथम विश्व युद्ध के अंत में जर्मनी की, प्रथम विश्व युद्ध का अंत जर्मनी की हार के साथ हुआ, ठीक है ना। तो यहाँ तक आपको लिख लेना है, ठीक है ना, यहाँ तक हुआ। तो ये आपका आंसर नंबर कौन सा हो जाएगा, आंसर नंबर नाइन हो जाएगा, ठीक है, आंसर नंबर नाइन ये हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक। क्लियर है। और इसको आपको देखना है ये किस पेज नंबर पर है, पेज नंबर ट्वेंटी थ्री है, ठीक है ना। सपोर्ट मटेरियल में पेज नंबर ट्वेंटी थ्री देखना, वहाँ पर ये आंसर आपको मिलेगा, answer number nine page number twenty three पर, ठीक है। अगला देखो क्वेश्चन नंबर टेन है और लास्ट है, कह रहा है किसी स्थान की जलवायु को प्रभावित करने वाले चार कारक लिखो। ये आपका चार नंबर का है, तो मतलब चार लाइन तो आपको लिखनी है, ठीक है ना, उसके बारे में। तो इसका आंसर नंबर टेन देख लो और लास्ट इसको आप, ये आंसर नंबर आपका टेन हो जाएगा, ठीक है ना। ये आंसर नंबर टेन है, इसमें चार पॉइंट देने थे। इसको आपको देखना है किस पेज नंबर पर, पेज नंबर, पेज नंबर नाइनटीन देखना आपको, ठीक है, नाइन्टी, पेज नंबर नाइन्टी देखोगे तो वहाँ पर इसका आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो पहला पॉइंट अक्षांश, दूसरा ऊंचाई, तीसरा समुद्र से दूरी, चौथा महासागरीय धाराएं। और नीचे की लाइन अगर आपको नहीं दिख रही तो ये लिखा है सम और ठंडी धाराओं के कारण जलवायु विषम होती है, सम और ठंडी धाराओं के कारण जलवायु विषम होती है। तो ये चार पॉइंट लिखने और उसके अंतर्गत जो लिखा हुआ है सेम ऐसे उतार लो, क्योंकि चार नंबर का है तो आपको पूरे चार नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। तो आंसर नंबर टेन हो जाएगा। और लास्ट इसी के साथ आपकी असेसमेंट वर्कशीट कंप्लीट हुई। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video and take care.